हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आपका ग्लोरी स्टडी पॉइंट क्लासेस में। मैं Shivam sharma, students class twelfth Uttarakhand board के जो स्टूडेंट्स हैं उनके काफ़ी कमेंट आ रहे हैं कि सर हिंदी के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन जो एग्ज़ाम में पूछे जाएंगे उन पे एक स्पेशल वीडियो बना दीजिए। तो आज के इस वीडियो में आपके लिए जो आपकी बुक हिंदी की बुक है उसके सारे क्वेश्चन आंसर, जो आपकी दो हिंदी की बुक चलती हैं, ठीक है, उन दोनों के जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आपके हो सकते हैं, इन क्वेश्चनों को अगर आप पढ़ लेते हैं तो गारंटी के साथ आप अपने पूरे क्वेश्चन आंसर, जितने भी क्वेश्चन आंसर आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे, सभी के सभी क्वेश्चन को आप अच्छे तरीके से सोल्व कर लेंगे और आपका एक भी क्वेश्चन गलत नहीं होगा, इस चीज़ की मैं गारंटी देता हूँ। तो आइए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और बेल आइकन को प्रेस कर लेना ताकि आपको इसी तरीके का लेटेस्ट अपडेट मिलता रहे। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे Uttarakhand Board महत्वपूर्ण प्रश्न है आपके हिंदी मीडियम के जो आपके 2024 में पूछे जाने वाले हैं, ठीक है। अब ये वीडियो जो मैंने बनाया है इसके अंदर आपको हर तरीके का क्वेश्चन मिलेगा, छोटा क्वेश्चन बड़ा क्वेश्चन सब मिक्सअप क्वेश्चन है। तो आप उन क्वेश्चनों को अपने अकॉर्डिंग जिस तरीके से आप रीड करना चाहते हैं उस तरीके से आप उसको रीड कर लीजिएगा, पढ़ लीजिएगा। ये क्वेश्चन हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम दोनों के लिए है क्योंकि हिंदी दोनों के लिए ही सेम रहती है, दोनों में कोई चेंजेस नहीं आएगा, ठीक है। तो इसके बाद जो है इंग्लिश के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं अपलोड करूँगा और कुछ और चीज़ें भी मैं आपको बताना चाहूँगा धीरे धीरे करके। अभी इस वीडियो में मैंने सिर्फ हिंदी के सारे सिर्फ क्वेश्चन आंसर आपको बता रहा हूँ, क्वेश्चन बता रहा हूँ, सॉरी आंसर तो नहीं है, क्वेश्चन बता रहा हूँ। इसके बाद हिंदी में आपके जो इम्पोर्टेंट ऐसे पूछे जाते हैं, निबंध जो आएगा आपका, वो भी मैं पाँच से छः निबंध आपको बताऊँगा। और भी जितनी चीज़ें हैं हिंदी में आपकी class 12th वालों की, सारे इंपॉर्टेंट चीज़ें मैं डिस्कस करूँगा। हिंदी के हमारे चार पार्ट वीडियो में अपलोड होंगे। फर्स्ट पार्ट आपका मैं अपलोड कर रहा हूँ क्वेश्चन आंसर से लेकर, ताकि आप तब तक क्वेश्चन आंसरों की तैयारी कर लें। एक दो दिन बाद जो है उसका फिर हिंदी का दूसरा पार्ट आपका अपलोड होगा, फिर उसके बाद तीसरा पार्ट अपलोड होगा, उसके बाद जो फोर्थ पार्ट होगा उसमें आपको पूरा ऑल ओवर पेपर में अपलोड करूँगा, जिससे आपकी हिंदी की बेस्ट से बेस्ट तैयारी आपकी हो जाएगी, ठीक है। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला आप क्वेश्चन देखेंगे जो कई बार एग्जाम में आया हुआ है, ठीक है। पतंग शीर्षक कविता की विषय वस्तु का निरूपण कीजिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। फटाफट क्वेश्चन रीड करते जाऊंगा, आप देखते जाएंगे। सेकंड क्वेश्चन देखेंगे, कैमरे में बंद अपाहिज में व्यक्त व्यंग पर अपने विचार व्यक्त कीजिए, ठीक है। ये पीडीएफ मेरा खुद का अपना बनाया हुआ पीडीएफ है। पीछे आप मेरे को जो है चैनल का लोगो भी इसमें देख रहे होंगे, पीछे आ रहा है आपको स्क्रीन पे शो हो रहा होगा, ठीक है। थर्ड क्वेश्चन की तरफ आप देखें, लक्ष्मण मूर्छा के अवसर पर राम की मनोदशा का चित्रण कीजिए।
ठीक है, ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। बाजार दर्शन के आधार पर बताइए कि व्यक्ति किस रूप से रूप में बाजार का जादू असर करता है। ठीक है, आप ये क्वेश्चन पढ़ते जाएंगे। क्वेश्चन देखिए, आप चाहें तो इनका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पे आप, मेरा टेलीग्राम का लिंक इसमें है, आप उस पर मुझे मैसेज डाल सकते हैं, सर प्लीज़ सेंड पीडीएफ। मैं अपने उस वाले ग्रुप में जो GSP Classes का जो चैनल टेलीग्राम पे बना हुआ है उस पर इस पीडीएफ को अपलोड कर दूंगा, तो वहाँ से आप इस पीडीएफ को ले लीजिएगा। देखिएगा यहाँ पे शिरीष के, शिरीष के फूल के माध्यम से लेखक आम आदमी को क्या संदेश देना चाहता है। अगर बाई चांस मैं अगर पीडीएफ उसमें टेलीग्राम पर नहीं डालता हूँ तो आप प्लीज़ कमेंट कर दीजिएगा, मैं इसको पीडीएफ को वहाँ प्रोवाइड करवा दूँगा। ठीक है, श्रम विभाजन और जाति प्रथा पाठ के आधार पर जाति प्रथा, प्रथा के दोषों की समीक्षा कीजिए। ठीक है, यशोधर बाबू के विचार पुराने और वह सहानुभूति पात्र नहीं है, इस विचार से आप कहाँ तक सहमत है? सिल्वर, सिल्वर वेल्डिंग कहानी के आधार पर बताइए। जूझ कहानी के आधार पर कथानायक की पढ़ाई के प्रति ललक का चित्रण कीजिए। मोहनजोदड़ो के नगर योजना बड़ी मनोमुग्धकारी थी, पाठ पठित पाठ के आधार पर स्पष्ट कीजिए। हाँ, एक चीज़ मैं और बताना चाहूँगा, इस पर मैंने जो क्वेश्चन आंसर बनाए हैं ये आपकी पुरानी बुक के अकॉर्डिंग बनाए हैं। अगर कोई चैप्टर आपका न्यू बुक के अकॉर्डिंग अगर कोई चैप्टर कट हो रखा है तो प्लीज़ उस क्वेश्चन को छोड़ दीजिएगा। मैंने जो क्वेश्चन लिए हैं, जो मेरे पास अपने पास हिंदी की मेरे पे बुक है वो ओल्ड बुक है, तो मैंने उसी ओल्ड बुक के अकॉर्डिंग ही इन क्वेश्चनों को सेट किया है। तो अगर आपको लगता है कि सर ये वाला चैप्टर आपका डिलीटेड है, ये हमारी बुक में नहीं है चैप्टर, तो उन क्वेश्चनों को आप स्किप कर देना। ठीक है, उस क्वेश्चन को आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जब वो चैप्टर आपका है ही नहीं तो उससे क्वेश्चन आपका आएगा भी नहीं। ठीक है, जो जो निम्न मध्यम मध्यम वर्गीय ग्रामीण समाज के किसान मजदूरों के संघर्ष की अनूठी झांकी है, इस कथन को अपने शब्दों में आप स्पष्ट कीजिए। ठीक है, सारे क्वेश्चन आपको इंपॉर्टेंट है। सिंधु घाटी हर एक क्वेश्चन डिफरेंट है, कोई भी रिपीटेड क्वेश्चन आपको इसमें नहीं मिलेगा। सिंधु घाटी की सभ्यता की प्रमुख विशेषताएं बताइए। कैमरे में बंद अपाहिज करुणा के मुखौटे में छिपी क्रूरता की कविता है, स्पष्ट कीजिए। ठीक है, इन गजल के पर्दों में तो मीर की गजलें बोलें, इस कथन में फिराक गोरखपुरी कौन कौन सा आशय स्पष्ट होता है। ठीक है, आगे देखें, कवितावली में उद्धट उद्धृत छंदों के आधार पर स्पष्ट करें कि तुलसीदास को अपने युग की आर्थिक विषमता की अच्छी समझ है। ठीक है, किस प्रकार के व्यक्ति <coughs> बाजार को सार्थकता प्रदान करते हैं, बाजार दर्शन शीर्षक के लेखक के आधार पर स्पष्ट कीजिए। नमक कहानी का प्रतिपाद्य विषय क्या है, इस कहानी के माध्यम से लेखिका पाठकों को क्या संदेश देना चाहती है। अगला देखें, जाति प्रथा के संबंध में डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के विचारों पर संक्षेप में प्रकाश डालिए। यशोधर बाबू अपने घर में खुशहाली में ही भी उदास और निराश क्यों थे। ठीक है, नेक्स्ट उसके बाद जो क्वेश्चन है, जूझ कहानी के पात्र दादा ने अपने बेटे के सामने स्कूल जाने के बदले क्या शर्त रखी। ठीक है, सिंधु घाटी की सभ्यता जल संस्कृति की सभ्यता क्यों कहा जाता है उसे, ऐसा आपको बताना है।
यशोधर बाबू के चरित्र पर प्रकाश डालिए, उनका चरित्र कैसा था? अथवा मोहनजोदाड़ो, ये दो क्वेश्चन यहाँ पे हैं, अथवा में आ गया है। मोहनजोदाड़ो नगर की रचना का वर्णन कीजिए, ठीक है। मैं निज उर के उद्धार, मैं निज उर उद्धार लिए फिरता हूँ, पंक्ति के द्वारा कवि क्या कहना चाहता है? विप्लव रव में, रव से छोटे ही हैं शोभा पाते, से कवि का क्या आशय है, कवि क्या कहना चाहता है इस बारे में इसको आपको बताना है। बहलाती सहलाती आत्मीयता बर्दाश्त नहीं होती है, इस कथन से कवि के किस मंतव्य पर प्रकाश पड़ता है? नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आएगा, भक्तिन का वास्तविक नाम क्या था? वह लोगों से अपना वास्तविक नाम क्यों छुपाती थी? काले मेघा पानी दे में इंद्र इंद्रसेना को मेंढक मंडली क्यों कहा गया है? जातीय प्रथा भारतीय समाज में बेरोजगारी और भुखमरी का भी कारण कैसे बनती रहती है? ठीक है, ये भी आप देखेंगे। यशोधर बाबू अपनी पत्नी, देखिएगा यहाँ पे यशोधर बाबू को अपनी पत्नी और बच्चों से मतभेद क्यों होने लगा था? जूझ शीर्षक के औचित्य पर प्रकाश डालिए, यानी औचित्य को बताना। देखो क्वेश्चन आपसे पेपर में किसी भी तरीके से पूछ सकता है, तो आपको अगर इन क्वेश्चनों के आंसर सेम एक जैसे लग रहे हैं तो आप किसी एक बढ़िया से क्वेश्चन को रीड कर लीजिएगा। जैसे जूझ वाले जो क्वेश्चन है कई बार अलग अलग तरीके से पूछा गया है और हर बार उसका मीनिंग अलग अलग है, तो आप इन क्वेश्चनों का एक अच्छा सा स्टेप बना लेना, आठ दस बारह लाइनों का, उन क्वेश्चन को आप अच्छे से पढ़ लेना जूझ वाले पार्ट से रिलेटेड। तो अगर आपको किसी को कोई क्वेश्चन नहीं भी आता है तो आप उसमें जूझ से रिलेटेड कोई दूसरे क्वेश्चन का आंसर भी अच्छे सेट कर सकते हैं, जिससे आपको अच्छा स्कोर मिल जाएगा। पुरातत्व के किन चिन्हों के आधार पर ये कह सकते हैं कि सिंधु सभ्यता ताकत से शासित होने की अपेक्षा समझ से अनुशासित सभ्यता थी, ठीक है, आप यहाँ देख सकते हैं। फिर देखिए जूझ शीर्षक आत्मकथ्या आत्मकथ्यात्मक उपन्यास का अंश विद्यार्थियों के लिए हमदम हम कदम हो सकता है, इस कथन का विवेचना कीजिए। देखो जूझ वाला जो है ये चैप्टर आप बिल्कुल मिस मत करिएगा, इससे एक क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट आपका पूछा जाएगा और वही आपको पेपर में पूरा अच्छा स्कोर देगा, तीन या दो नंबर जो भी आपका एक क्वेश्चन अगर आता है तो। देखेंगे आगे बादलों के आगमन पर प्रकृति में होने वाले परिवर्तनों का वर्णन बादल राग कविता के आधार पर कीजिए, ठीक है। बादल राग जो आपकी कविता है उसके आधार पर आपको बादल के आगमन की प्रकृति का बताना है। छोटे चौकाने सॉरी छोटे चौकोने चौकोने खेत की तुलना कागज के पन्ने से क्यों की गई है, इस संबंध में कविता का आधार स्पष्ट करना है आपको। बाजार किसी का लिंग, जाति, धर्म या क्षेत्र नहीं देखता, केवल उसकी क्रय शक्ति देखता है, यानी वो कितना खरीद सकता है इस चीज़ को वो देखता है बाजार। पठित पाठ के आधार पर बताइए कि आप इस कथन से कहाँ तक सहमत हैं, आपको ये चीज़ कहाँ तक सही लगती है, इस बारे में आप इसको बताएंगे, ठीक है। आगे देखेंगे पठित पाठ पर आधारित नमक की पुड़िया में ले जाने के संबंध में सफिया के मन में क्या द्वंद्व पैदा हुआ था, ठीक है। आगे देखेंगे आप सीरीज़ के फूल पाठ में लेखक ने संघर्षपूर्ण जीवन में व्यक्ति को अविचल रहने की सीख दी है। इस तथ्य को स्पष्ट कीजिए। अगला क्वेश्चन देखेंगे आप। वर्तमान पारिवारिक जीवन में के संदर्भ में सिल्वर वेल्डिंग कहानी एक वास्तविक चित्रण प्रस्तुत करती है। इस कथन से आप कहाँ तक सहमत हैं? इस चीज़ को भी आप देखेंगे। आगे देखेंगे, यशोधर बाबू की पत्नी के सम, पत्नी समय के साथ ढल सकने में सफल होती है, लेकिन यशोधर बाबू असफल रहते हैं। ऐसा क्यों? ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन को मिस मत कीजिएगा। सिंधु घाटी की सभ्यता मूलतः कृषि प्रधान सभ्यता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको भी मत को करिएगा। अब यहाँ देखिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, इन तीन क्वेश्चनों को तो आप बिल्कुल मत छोड़ना। जूझ कहानी के आधार पर बताइए कि लेखक के व्यक्तित्व पर सर्वाधिक प्रभाव किसका पड़ा और किस रूप में। ठीक है, उसके बाद देखेंगे यहाँ पे, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सिंधु सभ्यता जो है एक संपन्न थी, उसमें भव्यता का आडंबर नहीं था। ठीक है, बाजारूपन से क्या तात्पर्य, ये भी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए ये क्वेश्चन नमक की पुड़िया के लिए संबंध साफी, ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जितने भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट बता रहा हूँ इनको छोड़ना नहीं है आपने। अपने परिवार की किन बातों को यशोधर बाबू अनुचित समझते थे। ठीक है, अब आगे देखेंगे, यहाँ पे देखना, सब घर एक कर देने के माने का आशय स्पष्ट कीजिए। कविता के बहाने जो कविता के आधार पर आपको बताना है। पर्दे पर वक्त की कीमत वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, कहकर कवि ने पूरे साक्षात्कार के प्रति अपना नजरिया किस रूप में रखा है। ठीक है, इस चीज़ को आपने देखना है। यशोधर बाबू चाहते थे उन्हें समाज में सम्मानित बुजुर्ग माना जाए, आज के संदर्भ में उनकी उक्त भावना पर प्रकाश डालिए, ये भी आपको देखना पड़ेगा। ठीक है, सिंधु सभ्यता ताकत से शासित होने की अपेक्षा समझ में अनुशासित सभ्यता थी, पठित पर रचना कीजिए। देखिए क्वेश्चन को क्या करा है, थोड़ा सा चेंज करके पूछा वही चीज़ गई है। इसी तरीके का क्वेश्चन सेम आपसे पहले अभी पूछा गया था, उसमें कुछ और लिखा था पर कुछ वर्ड इससे मिलते जुलते थे। ठीक है, यहाँ पे देखो मोहनजोदाड़ो वाला आ गया। मोहनजोदाड़ो वाले में क्या पूछा गया था आपका, नगर योजना की मुग्धकारी थी, पाठ पठित पात के आधार पर ये लाइन पीछे से इन्होंने और जोड़ दी है। ठीक है, क्वेश्चन का पूछने का तरीका वही है, बस इनके थोड़े से वर्डों को चेंज किया जा रहा है। कभी आलोक धन धनवा ने पतंग उड़ाते बच्चों के समूह को तितलियों का की नाजुक दुनिया का अपमान दिया है, क्यों? ठीक है, ऐसा क्यों कहा? बादल के आगमन से प्रकृति में होने वाले किन परिवर्तनों को बालक राग कविता रेखांकित करती है? देखो ये क्वेश्चन भी क्या है, थोड़ा सा चेंज कर दिया इन्होंने। पहले यही पूछा गया था बादल राग कविता के आधार पर आपको इसको स्पष्ट करना है कि बादलों का आगमन में प्रकृति से क्या लेना देना है। अब यही क्वेश्चन अभी देखेंगे आप, सब घर एक कर देने से क्या अभिप्राय है, कविता बहाने कविता के आधार पर आपको स्पष्ट करना है। क्वेश्चनों को बस वर्डों को आगे पीछे कर दिया, बच्चा इसी में कंफ्यूज होता है। ठीक है, इसलिए मैंने दोनों तरीके के क्वेश्चन को लिखा हुआ है जिससे आपको कोई कन्फ्यूज़न ना हो। इंद्र सेना सबसे पहले गंगा मैया की जय क्यों बोलती है? नदियों का भारतीय सामाजिक संस्कृति में प्रवेश में क्या महत्व है? ये एक ही क्वेश्चन है, दोनों एक साथ इंक्लूड है।
लाहौर अभी तक उतना वतन है, सॉरी, लाहौर अभी तक उनका वतन है और दिल्ली हमेरा और मेरा वतन ढाका है। जैसे उद्गार किस सामाजिक यथार्थ की ओर संकेत करते हैं, ठीक है। बात और भाषा परस्पर जुड़ते हैं, किंतु कभी-कभी भाषा के चक्कर में सीधी बात भी टेढ़ी हो जाती है, ऐसा क्यों होता है, ये आपको बताना है। देखो यहाँ पे दोबारा से फिर पूछा गया, बादल राग कविता में कवि बादलों को किस रूप में देख रहा है? कालिदास ने मेघदूत काव्य में मेघों को दूत के रूप में देखा है। आप अपना कोई काल्पनिक बिंब दीजिए, ठीक है, ऐसा आपको बताना है। अपने मन से आपको अपने समझ से सोच समझ के इमेजिन करके आपको बताना है कि उसका दृश्य कैसा होगा। बाजार में आवश्यकता की शोषण, ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको ज़रूर करिएगा। बाजार में आवश्यकता ही शोषण का रूप धारण कर लेती है। बाजार दर्शन पाठ के आधार पर वर्तमान संदर्भ में कथन की समीक्षा कीजिए। अगला क्वेश्चन फिर आ गया, देखिए जूझ कहानी का पात्र दादा ने अपने बेटे के सामने स्कूल जाने के बदले क्या शर्त रखी? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, ठीक है। तो आज के इस वीडियो में जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके क्लास ट्वेल्थ के हो सकते हैं, इसके बाहर आपसे कोई क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा, इस चीज़ की मैं गारंटी दे रहा हूँ, क्योंकि ये सारे question very very important question है और कई पिछले ईयर्स के आप एग्ज़ाम पेपर भी उठा के देखेंगे तो उनमें ये आपको अधिकतर क्वेश्चन, इनमें से अधिकतर क्वेश्चन जो हैं आपको मिल जाएंगे। पिछले बारह तेरह बारह तेरह सालों के जो एग्ज़ाम पेपर हैं उन सब में इसके अलावा कोई आपको क्वेश्चन देखने को मिलेगा ही नहीं। और बुक से सारे जो क्वेश्चन मैंने बनाए हैं ये सारे वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं, ठीक है। तो अगर अपने नेक्स्ट वीडियो में जो नेक्स्ट पार्ट में हिंदी के कुछ और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अपलोड करेंगे, उससे पहले आपको इंग्लिश के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मिल जाएंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thank you.